देखिए ये सवाल ये सवाल कहता है let A B C D the points on the vertical line such that A B बराबर BC बराबर CD. तो भाई देखिए इस वर्टिकल लाइन पे कुछ पॉइंट ले लिया मैंने, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये D है, और ये सारे डिस्टेंसेस आपस में बराबर है। अब पूछा है time of fall of two interval A B, B C and C D. यहाँ से यहाँ तक आने का टाइम टी वन है, यहाँ से यहाँ तक आने का टाइम टी टू है और ये टाइम टी थ्री है, तो T one T two T three का रेशियो क्या होगा? चलिए निकालते हैं। बॉडी को रेस्ट से रिलीज किया गया है तो टी वन तो बहुत आसान है, एस बराबर हो जाएगा half G T one square. तो T one is simply root two S by G. अब टी टू कैसे आएगा? टी टू को हम कह सकते हैं this time minus this time, ठीक है, यानी कि टू एस गिरने का टाइम माइनस एस गिरने का टाइम, तो टू एस गिरने का टाइम होगा इसी तरह से फोर एस बाई जी और एस गिरने का टाइम होगा root S two S by G. तो ये टाइम अगर देखें in terms of T one तो ये आ जाता है root two minus one and T one, okay. और ऐसे ही आप जब तीसरा टाइम देखेंगे टी थ्री, तो टी थ्री क्या होगा? टी थ्री होगा ये गिरने का टाइम माइनस ये गिरने का time, that is square root of six S by G minus square root of four S by G. तो क्लियरली आपको समझ में आ रहा होगा कि आंसर इसका बी आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे आपको root three minus root two into T one दिखाई पड़ेगा। ओके, तो ये हमें T one T two T three के रिजल्ट्स मिल गए, इनके रेशियो मिल गए।